Hello friends, welcome to merideanoverseas. Friends, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं स्पेसिफिकली उन कोर्सेज़ के बारे में जहां पे कि आपको किसी भी तरह का कोई भी Entrance Exam नहीं देना होता। यस फ्रेंड्स, मैं बात कर रहा हूं बैचलर्स की। तो अगर आप लोग बैचलर्स इन मैनेजमेंट के ऑप्शन सर्च कर रहे हैं तो वहाँ पर आप लोगों को मेजर चैलेंजेस ये आता है कि टॉल्क ई एग्ज़ाम देना पड़ता है। तो काफ़ी सारे स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं जो कि किसी भी तरह का एग्ज़ाम देने से बचते हैं और वो ये ट्राई करते हैं कि उनको एक ऐसा अच्छा ऑप्शन मिल जाए यहाँ पर कि उन्हें किसी भी तरह का Entrance Exam नहीं देना पड़े। तो आज के इस वीडियो में हम उन्हीं कोर्सेज़ के बारे में बात करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहला जो कोर्स है वो है यूनिवर्सिटी ऑफ डेल मार्चे में। डेल मार्चे में आपका जो कोर्स है bachelors in digital economics. Bachelors in digital economics एक अच्छा करिकुलम है। ये आपका थ्री इयर्स का बैचलर्स डिग्री प्रोग्राम है। यहाँ पर आपको किसी भी तरह का कोई भी Entrance Exam का रिक्वायरमेंट नहीं होता, साथ में आपको किसी भी तरह का आईएल्स स्कोर या इंग्लिश प्रोफिशिएंसी भी प्रूव नहीं करना होता अगर आपके पास मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन डॉक्यूमेंट है तो। फ्रेंड्स, सेकंड कोर्स है political science and international relation. ये जो कोर्स है मैसीना यूनिवर्सिटी में है। इसमें भी आपको किसी भी तरह का कोई Entrance Exam नहीं देना होता, लेकिन यहाँ पर आपको अपना इंग्लिश प्रोफिशिएंसी प्रूफ करने के लिए एक इंग्लिश प्रोफिशिएंसी एग्जाम की रिक्वायरमेंट होती है एक्सेप्ट एमओआई। तो यहाँ पर आपको एटलीस्ट बी वन और बी टू लेवल की इंग्लिश प्रोफिशिएंसी अपनी प्रूफ करनी होती है। तो यहाँ पर अगर आपके पास आईएल्स का स्कोर है विद 5.5 not less than 6.0 तो भी आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं और आपके ऑफर लेटर आने के भी हाई चांसेस रहते हैं। फ्रेंड्स, अगर इनिशियली आपके पास किसी भी तरह का इंग्लिश प्रोफिशिएंसी सर्टिफिकेट नहीं है तो भी आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। तो अगर आपका इवेल्युएशन यहाँ पर पॉजिटिवली होता है तो आपको यूनिवर्सिटी 45 डेज़ का टाइम ड्यूरेशन देती है आपको अपना इंग्लिश प्रोफिशिएंसी सर्टिफिकेट प्रोवाइड कराने के लिए। फ्रेंड्स, थर्ड जो कोर्स है वो है bachelors in economics. Bachelors in economics Cassino university में आपको मिलता है। ये अगेन थ्री इयर्स का बैचलर्स डिग्री प्रोग्राम है। यहाँ पर भी आपको किसी भी तरह का कोई भी इंग्लिश प्रोफिशिएंसी सर्टिफिकेट या Entrance Exam का रिक्वायरमेंट नहीं होता। इसके अभी एप्लीकेशंस ओपन है, तो यहाँ पर आप अपना एप्लीकेशन कर सकते हैं। फ्रेंड्स, मैंने जो भी अभी आपको तीनों कोर्सेज बताए हैं, इन तीनों कोर्सेज में अभी एप्लीकेशन करेंटली रनिंग फेज में है। प्लस आपका जो यूनिवर्सिटी है वो अराउंड 30 डेज टू 45 डेज लेती है अपना आउटकम प्रोवाइड करने में। तो ये बिल्कुल राइट टाइम है अप्लाई करने का, जिससे कि अभी आपके पास अगर आप अप्लाई करेंगे तो नेक्स्ट 45 डेज में आपको आपका इवेल्युएशन आ जाएगा और फिर आप फर्दर लीगलाइजेशन के लिए प्रोसीड कर सकते हैं। फ्रेंड्स, अभी भी बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिन्होंने अभी तक अपना अप्लाई नहीं किया है September 23 इंटेक के लिए, तो आप लोग अभी भी अप्लाई कर सकते हैं। आपके पास अभी भी टाइम ड्यूरेशन है आपके पास, जहां पर कि आप यूनिवर्सिटी एप्लीकेशन से लेकर के स्कॉलरशिप से लेकर के प्री एनरोलमेंट सारे फेजेस को टाइम रहते कंप्लीट कर सकते हैं और साथ-साथ अपना वीज़ा भी एक टाइमली मैनर में सबमिट कर सकते हैं, सो that आपका स्कॉलरशिप की लास्ट डेट से पहले, डॉक्यूमेंटेशन की लास्ट डेट से पहले आप लोगों को वीज़ा अवार्ड हो जाएगा और आपके स्कॉलरशिप मिलने के चांसेस भी हंड्रेड परसेंट तक आपके बढ़ जाएंगे। तो फ्रेंड्स, ये थी कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन Bachelors courses के बारे में जहां पर आपको किसी भी तरह का एंट्रेंस रिक्वायर्ड नहीं होता। फ्रेंड्स, ऐसी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन पाने के लिए चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन प्रेस करिए। See in the next video. Thank you.